हेलो फ्रेंड, फिर से स्वागत है फास्ट इन्फॉर्मेशन में। Bihar vidhan parishad Patna में जो कार्यालय parichari फर्राश, सफाई कर्मी, माली, दरबान, रात्रि प्रहरी इत्यादि पदों का जो interview स्टार्ट होने वाला है, उनके लिए वीवीआई क्वेश्चन जो रहने वाले हैं संभावित हैं, उनका जो हम आठवां सीरीज आज आप लोग के बीच लेकर आ गए हैं, आठवां वीडियो। जो स्टूडेंट मेरा पहली बार वीडियो देख रहे हैं इस चैनल पर, तो वो प्लेलिस्ट में जा कर के पहला और दूसरा वीडियो ज़रूर देखिए, तीसरा वीडियो ज़रूर देखिए। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए हैं। मेरे टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज बहुत ही अच्छा टॉपिक लेकर आए हैं। तो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं जनसंख्या से। हम आज बात करेंगे जनसंख्या में। अगर आप लोग बिहार में रह रहे हैं तो आपको बिहार की जनसंख्या मालूम होना चाहिए, क्योंकि मुंह में आ सकता है, क्योंकि जनसंख्या बहुत ही मायने रखता है आज के टाइम में। तो अगर पूछ दे आपसे कि बिहार की जनसंख्या कितनी है तो बताना है। देखिए ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछ सकते हैं। बिहार की जनसंख्या कितनी है तो आपको बताना है बिहार की जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ पर है दस करोड़ अड़तीस लाख चार हज़ार छः सौ सैंतीस। ठीक है, आपको इतनी जनसंख्या आपको बताना है 2011 की जनसंख्या। दूसरी तरीका पूछने का होगा कि बिहार में अभी तक का जनसंख्या कितना है। अभी तक का पूछे तो पर भी आपको यही बताना है, लेकिन आपको आंसर स्टार्ट करना है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या जनगणना, बिहार की जनसंख्या दस करोड़ अड़तीस लाख चार हज़ार छः सौ सैंतीस है। ठीक है, ये हो गया। दूसरी क्वेश्चन कौन सा बन सकता है, तो दूसरी क्वेश्चन पे बात करें तो बिहार में पुरुष की जनसंख्या कितनी है। अभी हम जनसंख्या का डिस्कस करेंगे तो पुरुष की जनसंख्या कितना है इसको देख लेते हैं। तो बिहार में पुरुष की जनसंख्या कितना होगी आप लोग को, पाँच करोड़ इकतालीस लाख पचासी हज़ार तीन सौ सैंतालीस। ठीक है, आपको ये याद रखना है, पाँच करोड़ इकतालीस लाख पचासी हज़ार तीन सौ सैंतालीस बिहार में ये पुरुष की जनसंख्या है। ठीक है, ये जनसंख्या जो हम बता रहे हैं 2011 की जनसंख्या के अनुसार बता रहे हैं, क्योंकि जनसंख्या को जो गणना होती है, काउंटिंग होती है, उसकी भी चर्चा हम नीचे करेंगे। क्वेश्चन डाले हैं, आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। अब बात करते हैं बिहार में महिला की जनसंख्या। तो बिहार में जो महिला की जनसंख्या है वो हो गया आपको चार करोड़ छियानवे लाख उन्नीस हज़ार दो सौ नब्बे। ठीक है, आपको ये याद रखना है, चार करोड़ छियानवे लाख उन्नीस हज़ार दो सौ नब्बे बिहार में महिला की जनसंख्या ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में साक्षरता दर कितनी है, बिहार में लोग कितने पढ़े लिखे हैं। तो बिहार के जो पढ़े लिखे की साक्षरता दर की बात करें तो आपको हो गया अड़सठ पॉइंट एट टू परसेंट। ये परसेंट में आपको याद रखना है, प्रतिशत में है, ठीक है, प्रतिशत में। तो बिहार की जनसंख्या दर आपको हो गया अड़सठ पॉइंट एट टू प्रतिशत बिहार की साक्षरता दर। अब बात आता है कि जनसंख्या के दृष्टि से भारत में बिहार का स्थान कितना नंबर पे है। अगर बिहार का स्थान काउंटिंग करें जनसंख्या के अनुसार से तो तीसरा स्थान पर आता है। कितने स्थान पर? तीसरा स्थान पर आता है, इसको याद रखना है जनसंख्या की दृष्टि से। लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो ये प्रथम स्थान पर आता है। कितने स्थान पर? प्रथम स्थान पर। अगर आपसे पूछ दे कि जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का स्थान कितने नंबर पर है भारत में, तो आपको बताना है भारत में बिहार का स्थान तो तीसरा नंबर पर है जनसंख्या की दृष्टि से, लेकिन क्षेत्रफल के अनुसार, सॉरी घनत्व के अनुसार भारत में प्रथम स्थान पर है। अगर दोनों क्वेश्चन का आंसर एक साथ दे देते हैं तो आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि वो बार-बार हम बता रहे हैं वो एक क्वेश्चन से दो तीन क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते रहता है। अगर आप इस तरीके से बताते हैं तो आपको सिलेक्शन होने के चांसेज ज़्यादा रहेगा। अगला क्वेश्चन अगर आ जाए, बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना है। देखिए घनत्व के स्थान पर तो प्रथम स्थान है, तो वहीं पर आपसे पूछा जा सकता है कि घनत्व कितना है, बिहार की जनसंख्या का घनत्व कितना है, तो आपको बताना है घनत्व के बारे में। तो यहाँ पर घनत्व है ग्यारह एक एक ग्यारह सौ दो व्यक्ति वर्ग किलोमीटर, यानी यहाँ पर प्रति होगा, प्रति वर्ग किलोमीटर होगा, ठीक है, यहाँ पे प्रति का साइन होगा। तो ग्यारह सौ दो व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कि एक व्यक्ति पर ग्यारह सौ दो वर्ग किलोमीटर की एरिया यहाँ पर मिलता है, जनसंख्या घनत्व है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बिहार में जनसंख्या लिंगानुपात कितना है। लिंगानुपात कहने का मतलब ये हुआ कि कितने पुरुष और कितने महिला, कितने पुरुष पर कितने महिला हैं। तो बिहार में अगर एक हज़ार पुरुष हैं तो नौ सौ सोलह महिला है, ठीक है। तो यहाँ पर लिंगानुपात हो गया एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ सोलह महिला, आपको ये याद रखना है, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब है बिहार का सबसे ज़्यादा आबादी वाला जिला कौन है। अब पूछ देगा कि बिहार में कौन ऐसा जिला है जहाँ पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, तो पटना जिला है। कौन सी जिला है? पटना जिला, इसको याद रखना है। यहाँ देखिए टाइप करने में गलती हो गया, इसको रखिए। बिहार की सबसे ज़्यादा आबादी वाला जिला कौन सा है, तो पटना जिला है, ठीक है। वहीं पर पूछ दे बिहार का सबसे कम आबादी वाला जिला, सबसे कम आबादी वाला जिला पूछ दे तो वो जिला आपको शेखपुरा हो गया। कौन से जिला है? शेखपुरा। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन क्लियर हो गया, सबसे ज़्यादा आबादी पटना में, सबसे कम आबादी शेखपुरा में हो गया। बिहार का घनत्व के घनत्व का अगर चर्चा करें तो ग्यारह सौ दो वर्ग प्रति किलोमीटर हो गया प्रति पुरुष पर, और पुरुष महिला की लिंगानुपात एक हज़ार पुरुष पर नौ सौ सोलह महिला। तो आपको ये याद रखना है।
उसके बाद भारत की जनसंख्या पूछ दे, क्योंकि भारत की भी जनसंख्या पूछ सकते हैं। तो भारत की जनसंख्या आप लोग जानते हैं, नरेंद्र मोदी बोलते रहते हैं सवा सौ करोड़ भाई बहनों। तो यहाँ पर सवा सौ करोड़ कहने का मतलब हुआ 121 करोड़ है, ठीक है, 121 करोड़ आप लोग देख लीजिए, ये सारे यहाँ की जनसंख्या हो गया। तो ये सारी जनसंख्या हमने 2011 के तौर पे बताया, क्योंकि अभी तक में 2011 में जनसंख्या हुआ, सॉरी गिनती हुई या काउंटिंग हुई, जनसंख्या का गणना हुआ है। अब जनसंख्या की गणना 11 में 10 जोड़ दीजिए यानी 21 में, तो 2021 में अगली जनगणना होने वाली है। तो अभी तक में 2011 को ही मानकर हम लोग चलेंगे और वही होता है। अब बात करते हैं कि भारत में प्रथम बार जनगणना कब हुआ था। तो भारत में प्रथम बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर में ब्रिटिश इंडिया के द्वारा हुआ था, ठीक है, अठारह सौ बहत्तर में। लेकिन भारत में प्रथम बार जनगणना आज़ादी के बाद कब हुआ था? जब हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया था, उनके बाद कब जनगणना हुआ? तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ। कितने ईस्वी में हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, ये याद रखना है। जनगणना कितने ईस्वी के अंतराल पर होता है? तो दस वर्ष के अंतराल पर, हमने बताया है दस वर्ष के अंतराल पर जनगणना होता है। तो हमने आज जनगणना का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं। शायद जनगणना से क्वेश्चन आएंगे तो इससे ज़्यादा नहीं आने के चांसेज रहेगा। अगर आपके मन में और भी कोई क्वेश्चन हो तो आप उनको भी तैयार करके रखें, क्योंकि जनगणना से रिलेटेड पूछे तो आपको ये सारे पूछ सकते हैं। हम कल कोरोना से रिलेटेड क्वेश्चन दिए, कोरोना से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए, आपको और भी क्वेश्चन लगे तो उनको भी तैयार रखें। हम अब जो होने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको राजनीतिक से देंगे, मतलब इलेक्शन से टॉपिक लाने वाला है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा, उस टॉपिक को रखना है आप लोग को। फिर बता दें, अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक बार सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर कोई भी दिक्कत हो तो मुझे कमेंट करके बोलिएगा, आपको तुरंत ही कमेंट का जवाब मिलेगा। पहली और दूसरी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार ज़रूर जाके देखिए। और भी वीडियो अच्छा लगे और भी वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करें किस टॉपिक पर चाहिए। ऐसे टॉपिक हम दिसंबर से पहले क्लियर करवाएंगे, क्योंकि आपकी इंटरव्यू दिसंबर में होने वाली है। तो देखते रहिए फास्ट information, मिलते हैं फिर अगले वीडियो के साथ। Thank you for watching.